Hello friends, welcome to Affairs Cloud Learn to Lead. स्वागत है आपका AffairsCloud Learn to Lead में। Good morning to all the students. आज हम डिस्कस करेंगे 4 January 2022 के बहुत ही इंपॉर्टेंट CurrentAffairs, जिसमें से आप दो बेस्ट इमेजेस देख रहे हो, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट CurrentAffairs डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक आपने देखना है इसको। लेकिन उससे पहले आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, करियर्स क्लाउड को, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। लॉगिन कर ले अपनी ईमेल आईडी के थ्रू और क्रैक CurrentAffairs के ऊपर क्लिक करके एक साल या फिर दो साल की सब्सक्रिप्शन आप बाय कर सकते हैं। दोनों का ही प्राइस बहुत कम है। लेकिन इसमें हम आपको क्या प्रोवाइड करेंगे, हम आपको Daily CurrentAffairs प्रोवाइड करेंगे। डेली में तीन सेक्शंस होंगे, detail, question and answer format और क्विज सेक्शन। लेकिन ये तीनों चीज़ें जो हैं वो आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर ही असेस कर सकते हो और क्विज जो है वो डेली आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट कर सकते हो। वीकली सेक्शन होगा, उसमें भी तीन सेक्शंस होंगे, detail, question and answer format और क्विज। और क्विज वीकली बेसिस पे आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट करोगे। मंथली सेक्शन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि चार तरह की पीडीएफ्स आपको मिल रही हैं, डिटेल CurrentAffairs की, क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट की, बेस्ट हंड्रेड CurrentAffairs वो भी क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में, और चौथी पीडीएफ होगी पॉकेट पीडीएफ, जिसमें दो लाइन में तीन लाइन में आपको CurrentAffairs मिल जाएगा ताकि जल्दी जल्दी में आप इसको रिवाइज कर सको। लेकिन आपकी परफॉर्मेंस को और अच्छा करने के लिए हम आपको 20 अलग-अलग तरह की टॉपिक वाइज पीडीएफ दे रहे हैं, ताकि एक टॉपिक दो टॉपिक को अगर आप रिवाइज करना चाहते हैं तो आप टॉपिक वाइज पीडीएफ से कर सकते हैं। अगर आप बैंकिंग स्टूडेंट हैं तो हम आपको तीन सेक्शंस देंगे जो कि सिर्फ बैंकिंग एंड इकोनॉमी से रिलेटेड होंगे। एक में डिटेल होगी, क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट होगा और क्विज होगा। क्विज आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर ही अटेम्प्ट कर सकते हो, लेकिन वो मंथली बेसिस पे अटेम्प्ट कर सकते हो। इसी तरह से आपको एक एग्जाम पीडीएफ मिलेगी जिसमें जितना भी CurrentAffairs जा चुका है 2021 का, उसको रिवाइज करने के लिए आप इसका यूज कर सकते हो। आपको डिटेल में बजट और इकोनॉमिक सर्वे मिलेगा और इसमें आपको एक्सपेक्टेड क्वेश्चन एंड आंसर भी बताए जाएंगे जो बजट और इकोनॉमिक सर्वे से एग्जामिनर बना सकता है। और अगर आप किसी भी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हम आपको हर स्टेट का CurrentAffairs प्रोवाइड करेंगे ताकि आपकी स्टेट परफॉर्मेंस इंप्रूव हो सके। तो इसी तरह से ये सारे CurrentAffairs आपको मिलेंगे, लेकिन इकट्ठे मिलेंगे। ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी हमारी एप्लीकेशन के ऊपर, तो डाउनलोड कर लें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। लॉगिन कर ले ईमेल आईडी के थ्रू और क्रैक CurrentAffairs के ऊपर क्लिक करके आप एक साल या फिर दो साल की सब्सक्रिप्शन बाय कर सकते हैं। दोनों का ही प्राइस बहुत कम है। लेकिन दोस्तों एक बात याद रखनी है कि अगर आप नए स्टूडेंट हैं, अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट करें तो मैं आपको एडवाइस करूंगा कि आप दो साल का बाय करें, क्योंकि 2022 में 2022 का लोगे तो वो बहुत कॉस्टली होगा। अभी बाय कर लोगे तो बहुत ज़्यादा फायदे में रहोगे। और इसमें आपको दोनों सब्सक्रिप्शन में टेन परसेंट Extra Discount मिल रहा है अगर आप इस कोड का यूज़ करेंगे A S H one zero का। और इस ईमेल आईडी और इस नंबर पर हमें संपर्क कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि कोई भी किसी भी तरह का आपको डाउट है।
तो स्टार्ट करते हैं 4 January 2022 के CurrentAffairs. लेकिन उससे पहले सारे बच्चों से रिक्वेस्ट है कि वो वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे मैक्सिमम टू मैक्सिमम और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। अभी के अभी आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें ताकि ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिलता रहे। तो इसमें पहला क्वेश्चन है, who has been appointed as new chairman and CEO of railway board. इसलिए क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें हम बात करें एक बहुत इंपॉर्टेंट बोर्ड की जो कि लास्ट ईयर ही बनाया गया है, जिसका नाम है रेलवे बोर्ड। और इसके पुराने चेयरमैन जो हैं वो सुनीत शर्मा थे। तो अगर आपको एग्जामिनर फॉर्मर पूछ ले तो आंसर क्या होगा? सुनीत शर्मा। अगर आपको नए पूछा जाए तो होगा विनय कुमार त्रिपाठी जी। तो आंसर क्या होगा इसका? ए होगा। तो जो हमारी appointment committee on the cabinet है, जिसको हम एसीसी कहते हैं, तो उन्होंने अपॉइंटमेंट अप्रूव कर दी है विनय कुमार त्रिपाठी जी की। और कितने टाइम के लिए अप्रूव किया गया? छः महीने के लिए इसको अप्रूव किया गया, लेकिन छः महीने इसमें और ऐड कर दिए गए, मतलब कब तक रहेंगे ये? दिसंबर 2022 तक ये बने रहेंगे as a chairman and chief executive officer of railway board. इससे पहले कौन थे? सुनीत शर्मा थे। तो आंसर आपने पुराना भी याद रखना है, आपको एग्जामिनर पूछ सकता है। तो ये भी याद रखना है कितने टाइम के लिए अपॉइंट किए गए हैं। पहले छह महीने के लिए किए गए थे, लेकिन छह महीने और एक्सटेंड कर दिया गया। तो आंसर क्या होगा इसका? दिसंबर 2022 तक इनको अपॉइंट किया गया है। आप देख सकते हो वीके त्रिपाठी जी का चेहरा, और इनको नया चेयरमैन और सीईओ बनाया गया है रेलवे बोर्ड का। लेकिन बाकी जो दो अपॉइंटमेंट्स देख रहे हो वो भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लाइक आप देख सकते हो सत्यनारायण प्रधान, इनको रिसेंटली डायरेक्टर जनरल बनाया गया नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो का, बहुत इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट होगी। विवेक जोहरी 2021 की बहुत इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स में से एक है, इनको चेयरमैन बनाया गया है central board of indirect taxes का। Central board of indirect taxes and customs के चेयरमैन कौन है? विवेक जोहरी। तो बाकी दो अपॉइंटमेंट्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इनको भी आपने याद रखना है। तो अगला सेक्शन आता है वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शन, लेकिन उससे पहले आपने वीडियो को लाइक जरूर कर देना है, शेयर करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और टेलीग्राम ग्रुप को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ज्वाइन कर लें। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपके साथ पीओ कोर्स के बारे में डिस्कस करूंगा, जिसमें हम सारी चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर रहे हैं ताकि आपकी परफॉर्मेंस को और बेहतर किया जा सके। तो मैं आपके 50 से 55 सेकंड लूंगा ताकि आपको सारी इंफॉर्मेशन बता सकूं कि किस तरह से आप कोर्स को असेस कर सकते हो और अपनी परफॉर्मेंस को और बेहतर कर सकते हैं आप लोग। जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम ऑलरेडी IBPS PO exam course जो है वो स्टार्ट कर चुके हैं। 25 डेज का ये प्रोग्राम हमने 13 दिसंबर को इसको लॉन्च किया था, फोर्टीन्थ ऑफ जैन को ये खत्म हो जाएगा, मतलब ऑलमोस्ट एक महीने का वैसे, लेकिन अगर काउंट करोगे तो ये 25 दिन का जो है प्रोग्राम बनेगा। क्यों 25 दिन का? क्योंकि इसमें मंडे टू फ्राइडे ही हम आपको क्विज जो है वो प्रोवाइड करेंगे। इसमें सिर्फ क्विज होंगे जो कि आपको हर दिन प्रोवाइड किए जाएंगे मंडे टू फ्राइडे। सत्तर क्वेश्चन, सेवेंटी क्वेश्चन रोज प्रोवाइड किए जाएंगे, जिसमें 20 क्वेश्चन मैथ के होंगे, मतलब क्वांट के होंगे, 20 क्वेश्चन जो है वो रीजनिंग के होंगे, 30 क्वेश्चन जो है वो बैंकिंग एंड जनरल अवेयरनेस के होंगे। तो आप देख सकते हो इस तरह का ये क्विज होगा। आप इसको रोज अटेम्प्ट कर सकते हो, जरूरी नहीं कि आज का क्विज आज ही अटेम्प्ट करना है, कोई लिमिट नहीं है, आप कभी भी उसको अटेम्प्ट कर सकते हो। लेकिन इसको अटेम्प्ट करने के लिए आपको हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा। करियर्स क्लाउड एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक जो है वो दिया हुआ है। तो कोई लिमिट नहीं है, कभी भी करें और अपना IBPS PO exam crack करें, प्रैक्टिस करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम। तो स्टार्ट करते हैं वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शन का क्वेश्चन।
तो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ, वेरी इंपॉर्टेंट में Narendra Modi laid the foundation stone of Major Dhyanchand, Major Dhyanchand sports university at which place. तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मेजर ध्यानचंद स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी का उद्घाटन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने किया। कहाँ पे किया? मेरठ के अंदर किया, उत्तर प्रदेश के अंदर यह उद्घाटन जो है वो किया गया। कितनी लागत से इस यूनिवर्सिटी को बनाया जाएगा? ऑलमोस्ट 700 करोड़ की लागत से जो है वो इस यूनिवर्सिटी को बनाया जाएगा। और मेजर ध्यानचंद जो फेमस हॉकी के प्लेयर हैं उनके नाम से जो है वो इनका नाम जो है वो रखा गया है। और बहुत ही इंपॉर्टेंट यूनिवर्सिटी होने वाली है क्योंकि हर साल 1080 मतलब 1080 स्टूडेंट्स जो हैं वो यहाँ से ग्रेजुएट होके निकलेंगे। ये बहुत बड़ी बात है। और मेरठ वैसे इंपॉर्टेंट है, मेरठ में ही क्यों रखा गया? क्योंकि मेरठ जो है वो स्पोर्टिंग गुड बनाने में जो है वो इंडिया का one of the best destination है। मतलब 100 कंट्री से भी ज़्यादा कंट्रीज में अपनी चीज़ों को जो स्पोर्ट्स से रिलेटेड हैं वो एक्सपोर्ट करता है, वो यहाँ से बेचता है, इसलिए मेरठ को जो है वो यहाँ पे चुना गया। और ये यूपी के दो गांव के बीच में है, सलावा और कायली विलेज, जो कि सरधाना टाउन में आते हैं मेरठ के, तो वहां पे इसको एस्टैब्लिश किया गया। जो यूपी के स्टूडेंट है वो इसको याद रखेंगे, लेकिन अदरवाइज आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। और स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी के अंदर आधुनिक से आधुनिक जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर यूज किया जाएगा ताकि बेहतर से बेहतर स्पोर्ट्स जो प्लेयर्स हैं वो तैयार किए जा सकें। और आपने याद रखना है यूपी के बारे में, अभी इलेक्शन है 2022 में, अभी स्टार्टिंग में इलेक्शन कमीशन किसी भी टाइम पीरियड पे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकता है, उसी टाइम पीरियड पे चोन जाब्ता जिसको हम मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट कहते हैं वो स्टार्ट हो जाएगा। और आपने याद रखना है यहाँ के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ, यहाँ की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। और यहाँ पे बहुत फेमस टाइगर रिजर्व हैं दोस्तों। टाइगर रिजर्व आपको यहाँ पे मिलेगा Pilibhit tiger reserve, Pilibhit tiger reserve. एक मिलेगा आपको बहुत फेमस दुधवा टाइगर रिजर्व जो कि बहुत बार पूछा गया, एनसीईआरटी ने भी बताया हुआ है। अमनगढ़ टाइगर रिजर्व भी आपको मिल जाएगा, अमनगढ़ टाइगर रिजर्व। यहाँ पे बहुत फेमस वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज भी आपको मिल जाएंगी। Katarnia wildlife sanctuary, Katarnia wildlife sanctuary मिल जाएगी यहाँ पे। हस्तिनापुर मिल जाएगा, बहुत famous Hastinapur. National Chambal sanctuary भी मिल जाएगी आपको। तो तीन वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज, तीन टाइगर रिजर्व आपने उत्तर प्रदेश के अंदर याद रखने हैं। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, कौन सी स्टेट और यूटी ने आप कह सकते हो लोजर फेस्टिवल जो है वो सेलिब्रेट किया है रिसेंटली। तो इसमें कीवर्ड तो आपको पता ही लग रहा है, लोजर फेस्टिवल होगा और ये सेलिब्रेट किया है लद्दाख ने। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? सी होगा। तो हर साल जो है वो नए साल के उत्सव में लोजर फेस्टिवल मनाया जाता है, लेकिन ये नया साल जो है वो तिब्बतियन बुद्धिज्म कैलेंडर के अकॉर्डिंग जो है वो मनाया जाता है। याद रखना है, तिब्बतियन बुद्धिज्म कैलेंडर के अकॉर्डिंग जो नया साल होता है, लद्दाख उस टाइम पीरियड पे लोजर फेस्टिवल को सेलिब्रेट करता है, क्योंकि लोजर का दोस्तों मतलब ही क्या होता है? नया साल, नया साल। तो ये बुद्धिस्ट कम्युनिटी जो है वो लद्दाख में सेलिब्रेट करती है इसको। ये पंद्रह दिन का जो है वो फेस्टिवल होता है जो कि तिब्बतियन ल्यूनर कैलेंडर के अकॉर्डिंग जो है वो मनाया जाता है। और आप कह सकते हो ये तिब्बतियन कैलेंडर के बेसिस पे जो है पहला दिन होता है 11 महीनों का, जिसके कारण जो है इसको as a new year celebrate किया जाता है। और इसमें पहले दिन जो है वो मिथो सेरेमनी की जाती है, जिसमें जो है बुद्धिज्म प्रेयर, बुद्धिज्म से रिलेटेड प्रेयर्स को जो है वो उसमें गाया जाता है। और साथ में आप कह सकते हो जो हाथ में वो फ्लेम पकड़ के जो है वो उसमें घूमा जाता है सर्कल में, तो ये उनकी जो है सेरेमनी होती है, जिसमें आप कह सकते हो कि जो पुराने रीति रिवाज हैं इनके, कल्चर है इनका, ट्रेडिशनल सॉन्ग्स हैं, जो पुराने सॉन्ग्स हैं बुद्धिज्म से रिलेटेड, उसको यहाँ पे गाया जाता है और उसको परफॉर्म भी किया जाता है। तो याद रखना है लोजर फेस्टिवल जो है वो कहाँ पे मनाया जाता है, ये लद्दाख के अंदर मनाया जाता है हर साल। ये बुद्धिज्म कैलेंडर के अकॉर्डिंग या तिब्बतियन बुद्धिज्म कैलेंडर के अकॉर्डिंग नए साल के उत्सव पे मनाया जाता है। लद्दाख में एक बहुत फेमस नेशनल पार्क है दोस्तों, याद रखोगे, हेमिस नेशनल पार्क। कौन सा? हेमिस नेशनल पार्क। बहुत से बच्चे अब भी जम्मू कश्मीर में लगाते हैं, अब ये लद्दाख में शिफ्ट हो गया, याद रखना है। और रिवर जो है वो यहाँ पे बहुत फेमस जांस्कर रिवर, जांस्कर रिवर जो कि इंडस की एक ट्रिब्यूटरी है, इंडस यहाँ से गुजर के जम्मू कश्मीर में जाती है। एक श्योक रिवर है, ये भी आप याद रखोगे, ये भी एक तरह से इंडस की ट्रिब्यूटरी है। तो ये सारी चीजें आपने याद रखनी है। अगला क्वेश्चन आता है, what is the name of hundred day reading campaign which was launched by our education minister Dharmendra Pradhan. जो हमारे एजुकेशन मिनिस्टर हैं धर्मेंद्र प्रधान, उन्होंने कैंपेन को लॉन्च किया है जिसका नाम है 100 दिन रीडिंग कैंपेन और उसका नाम जो है वो है पढ़े भारत। तो आंसर क्या होगा इसका? डी होगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं पढ़े भारत नाम से एक रीडिंग कैंपेन लॉन्च किया गया है धर्मेंद्र प्रधान जी ने और 100 दिन का ये कैंपेन रहेगा, नाम है उसका पढ़े भारत। और इसका मेन मकसद यही है कि बच्चों में रीडिंग हैबिट जो है, पढ़ने की आदत जो है वो डाली जा सके। स्टूडेंट जो हैं वो ज़रूरी नहीं कि आपने सिर्फ अपनी जो लाइक अपनी सब्जेक्ट की बुक्स हैं वहीं पढ़नी है, अब कोई भी बुक को जो है वो पढ़ो, मतलब रीडिंग हैबिट जो है वो डालनी है। तो इसमें लर्निंग लेवल जो है वो इम्प्रूव किया जाएगा स्टूडेंट्स को, खास करके स्टार्टिंग से लेके लाइक नर्सरी से लेके या क्रेच से लेके आठवीं क्लास के बच्चों तक। तो मेन मकसद जो है वो बच्चों में लर्निंग हैबिट्स डालना है, रीडिंग हैबिट्स जो है वो डालना है। तो 100 दिन आप कह सकते हो 14 हफ्ते जो है ये कैंपेन चलेगा। जनवरी 2022 में इसको स्टार्ट किया गया, अप्रैल 2022 तक ये चलेगा। और आप कह सकते हो कि इसका मेन मकसद यही है कि जॉयफुल रीडिंग, मतलब बच्चे जो है वो खुशी-खुशी से और नए तरीके से उत्साह से जो है वो रीडिंग कर सकें बुक्स की, और इस तरह के कल्चर को डेवलप करने की कोशिश की जा रही है। और ख़ास करके लोकल लैंग्वेज में, मदर टंग में, या आप कह सकते हो अपनी रीजनल लैंग्वेज में या ट्राइबल लैंग्वेज में पढ़ सकें, इस तरह के कल्चर को विकसित किया जा रहा है। और ये जो हमारी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है 2020 की, उसके अंदर भी ये लिखा हुआ है कि बच्चों में जॉयफुल प्लेफुल रीडिंग के ऊपर फोकस करना है। बच्चे जो है वो अपने मन से जो है वो पढ़ें और उनको पढ़ते हुए जो है वो खेलने जितना जो है वो मज़ा आए। तो इतनी आ, इतनी आ, आप कह सकते हो कि आ, अच्छी तरह से ये मटेरियल तैयार किया जाएगा ताकि बच्चे जो है वो आराम से पढ़ सके और उसमें रीडिंग हैबिट जो है वो बनती रहे। तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन आपको पता है धर्मेंद्र प्रधान जी के अंडर आती है और राज्यसभा के मेंबर हैं, कहाँ से? मध्य प्रदेश से। याद रखना है। अगले क्वेश्चन के ऊपर बढ़ेंगे।
Which company launched India's first auto exchange traded fund? तो एक ऐसा फंड जो है वो लॉन्च किया है, इसको ईटीएफ भी आप कह सकते हो, जिसमें सिर्फ ऑटो इंडस्ट्री की कंपनीज होंगी। और ये पहली बार इस म्यूचुअल फंड कंपनी ने लॉन्च किया है और इस कंपनी का नाम है निप्पॉन इंडिया म्यूचुअल फंड। तो आंसर क्या होगा इसका? बी होगा। तो इस फंड का जो नाम है basically Nippon India mutual fund की तरफ से लॉन्च किया गया और इसका नाम है Nippon India Nifty auto exchange trade fund, जिसमें 15 टॉप की ऑटो सेक्टर कंपनीज होंगी। इसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हो और इन्वेस्ट करने के लिए मिनिमम टू मिनिमम अमाउंट हज़ार रुपये है या हज़ार के मल्टीपल में आप इन्वेस्ट जो है वो कर सकते हो। और ये 15 कंपनीज जो हैं वो like four wheeler companies, two wheeler companies, auto companies हैं, टायर बनाने वाली कंपनीज, बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कंपनीज है। और इसमें 5 जैन से लेके आप 14 जैन के बीच में जो है वो इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। और इसमें फ़ायदा क्या होगा कि ये 15 ऑटो सेक्टर कंपनीज हैं, बहुत ही फेमस कंपनीज हैं, तो इनकी ग्रोथ होने के चांसेस जो है वो ज़्यादा होंगे। तो पूरे ऑटोमोबाइल सेक्टर के ऊपर जो है वो हम निगाह रख सकते हैं इन आप 15 कंपनीज के इकट्ठे एक ग्रुप को, जिसको हम क्या कहेंगे, ऑटो एक्सचेंज ट्रेडेड फंड, जिसमें 15 कंपनीज होंगी। और पूरे ऑटोमोबाइल सेक्टर के ऊपर हम जो है वो उनकी परफॉर्मेंस को एनालाइज कर सकते हैं, जांच सकते हैं। तो इसका मतलब एक तरह से ये सिंपल और लो कॉस्ट पोर्टफोलियो जिसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हो, जैसे कि आप सेंसेक्स में इन्वेस्ट करते हो, निफ्टी में इन्वेस्ट करते हो, वैसे ही आप इसके अंदर भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो ऑटो इंडस्ट्री सेक्टर की पार्टिसिपेशन जो है इसमें ज़्यादा होगी। तो आप देख सकते हो ये है Nippon India mutual fund. Just question को स्लाइड से याद कर लें, बैंकिंग स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट है, बाकी इसको स्किप कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, कौन सी सिटी जो है वो लॉन्गेस्ट मेट्रो नेटवर्क सिटी के तौर पे जानी जाएगी पूरे वर्ल्ड के अंदर? ऑलरेडी ये रैंक उसी के पास है, लेकिन अभी दो ड्राइवरलेस मेट्रो ट्रेन जो हैं वो वहां पे लॉन्च की गई हैं, जिसके कारण जो है फिर से ये स्थान जो है वो लॉन्गेस्ट मेट्रो नेटवर्क का उसी शहर के पास है पूरे वर्ल्ड के अंदर, और ये है शंघाई। और आपको शायद नहीं पता होगा कि शंघाई चाइना का सबसे बिगेस्ट सिटी है, सबसे बड़ा शहर जो चाइना का है वो कौन सा है? शंघाई है। दो नई ड्राइवरलेस ट्रेन जो है वो यहाँ पे ओपन की गई हैं और साथ ही साथ वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट मेट्रो लाइन जो है वो शंघाई का है। तो आप देख सकते हो Shanghai open longest metro line in the world. तो ये दो नई ड्राइवरलेस लाइंस ओपन होने के बाद जो है वो शंघाई का जो मेट्रो नेटवर्क है वो कितने किलोमीटर का हो गया? 831 किलोमीटर का हो गया। 831 किलोमीटर का शंघाई का मेट्रो नेटवर्क हो चुका है। और दो नई मेट्रो लाइंस ओपन होने से शंघाई में अब 20 मेट्रो लाइंस हो गई हैं, जिसके 508 स्टेशन है। बहुत बड़ी बात है, आप देख सकते हो 508 स्टेशन शंघाई के अंदर, 20 मेट्रो लाइन है एक ही शहर के अंदर, और टोटल 831 किलोमीटर का ये नेटवर्क कवर करती है एक ही शहर के अंदर। और ड्राइवरलेस या आप कह सकते हो ऑटोमेटेड मेट्रो लाइंस एक किलोमीटर की है शंघाई के अंदर, जिसमें ड्राइवर नहीं होगा, ऑटो मोड पे चलेंगी, मतलब ड्राइवरलेस मेट्रो ट्रेन होंगी। और ये भी पूरे वर्ल्ड के अंदर ऐसा पहला शहर है जिसमें ये सबसे ज़्यादा लेंथ है। और पहले स्थान पे तो शंघाई है, दूसरे पे बीजिंग है, तीसरे पे दिल्ली है। दोस्तों बीजिंग के अंदर अगर आप कहोगे 780 किलोमीटर का नेटवर्क कवर होता है, जो कि थोड़ा सा कम है शंघाई से, और स्टेशन जो है वो 450 स्टेशन हैं। और तीसरे नंबर पे हमारा प्यारा भारत आ गया, दिल्ली आ गया, कैपिटल आ गई हमारी, और ये लार्जेस्ट नेटवर्क के अंदर शामिल है मेट्रो के। तो याद रखना है, पहले नंबर पे शंघाई है, दूसरे पे बीजिंग है, तीसरे नंबर पे हमारे पास दिल्ली है, याद रखना है इसको। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। आरबीआई ने एक पेमेंट बैंक को अप्रूवल दे दिया है कि भाई आप क्रॉस बॉर्डर रेमिटेंस कर सकते हो, मतलब जो बाहर के लोग हैं वो यहाँ पैसा भेज सकते हैं और ये लोग बाहर भी जो हैं वो भेज सकते हैं। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ये रिसेंटली अप्रूवल दिया है कौन से पेमेंट बैंक को, फिनो पेमेंट बैंक को। तो आंसर क्या होगा इसका, सी होगा। तो सिंपल सा है कि जो भी आ, पैसे जो है वो फैमिली मेंबर्स भेजना चाहते हैं वो डायरेक्टली जो है वो विड्रॉ किए जा सकते हैं किसी भी माइक्रो एटीएम के ऊपर या आधार इनेबल्ड पेमेंट सर्विसेज के ऊपर, जो कि फिनो बैंक यूज कर रहा होगा ऑलरेडी, मतलब जो फिनो बैंक अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा हो जिन एटीएम्स के थ्रू, तो वहां पे फिनो पेमेंट बैंक के जो कस्टमर्स हैं वो अपने फैमिली मेंबर्स के द्वारा पैसा भेजा हुआ निकाल सकते हैं। तो फिनो पेमेंट बैंक को क्रॉस बॉर्डर रेमिटेंस के लिए परमिशन जो है वो मिल चुकी है। तो इससे क्या होगा, जो फिनो पेमेंट बैंक के कस्टमर हैं वो पैसे को रिसीव कर सकते हैं, भेज सकते हैं, ये जो कि फॉरेन कंट्रीज में ज़रूरत होगी, लाइक उनके फैमिली मेंबर्स बाहर रह रहे हैं तो पैसे भेज सकते हैं और फिनो पेमेंट बैंक के कस्टमर यहाँ पे निकाल सकते हैं किसी भी एटीएम के अंदर। तो बैंक जो है वो बेसिकली प्लान कर रहा है कि ये सर्विसेज मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर भी जो है वो दी जा सके और भी मनी ट्रांसफर ऑपरेटर्स के साथ टाई अप किया जा सके, जैसे कि वेस्टर्न यूनियन है या हमारे पास और हैं, to improve its cross border remittance, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा उनका जो है पूरे वर्ल्ड में जो है वो नाम हो और साथ ही साथ वो पूरे वर्ल्ड में ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर्स को अट्रैक्ट कर सके। तो रिसेंटली रेमिटेंस के मामले में अगर आप देखोगे, वर्ल्ड बैंक की तरफ से एक रिपोर्ट पब्लिश की गई थी और वो रिपोर्ट जो थी वो नवंबर 2021 में पब्लिश की गई थी और उसमें वर्ल्ड बैंक ने कहा था कि इंडिया जो है पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा रेमिटेंस का, मतलब बाहर से पैसा जो फैमिली मेंबर्स भेजते हैं उसमें सबसे ज़्यादा रिसीव करने वाला इंडिया ही है। 87 बिलियन डॉलर जो हैं वो इंडिया में आए हैं जो रेमिटेंस के थ्रू भेजे गए हैं। तो ये वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है जो नवंबर 21 में पेश की गई थी। और फिनो पेमेंट बैंक के बारे में जरूर याद रखेंगे। फिनो पेमेंट बैंक की स्थापना 2017 में की गई। इसके सीईओ और मैनेजिंग डायरेक्टर जो हैं वो ऋषि गुप्ता हैं, ऋषि गुप्ता। और इसका हेडक्वार्टर जो है वो कहाँ पे है, नवी मुंबई, मतलब महाराष्ट्र में। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। डीआरडीओ ने अपना फाउंडेशन डे जो है वो सेलिब्रेट किया है। डीआरडीओ मतलब defence research and development organisation. तो मैं आपको बता दूं कि 1 जैन 1958 को इसकी स्थापना की गई थी। तो अगर आप देखोगे ये उसका चौंसठवां जो है वो क्या होगा, जन्म दिवस होगा, या आप कह सकते हो ये उसका चौंसठवां फाउंडेशन डे है या रेजिंग डे है, जो कि 1 जनवरी 2022 को मनाया गया। मतलब चौंसठवां साल जो है वो हो चुका है डीआरडीओ को बने हुए।
और डीआरडीओ की बावन जो है वो लैब्स हैं पूरे इंडिया में, जो कि रिसर्च या आप कह सकते हो कि रिसर्च एंड टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में सबसे बड़ी महारत हासिल करता है और बहुत ज़्यादा योगदान है डीआरडीओ का, खास करके डिफेंस रिसर्च के अंदर। और ये अभी रिसर्च कर रहे हैं हाइपरसोनिक मिसाइल के अंदर। हाइपरसोनिक मैं आपको कल भी बता चुका था जब हमने जिरकॉन के बारे में जिक्र किया था कि जिरकॉन मिसाइल को लॉन्च किसने किया है, रशिया ने लॉन्च किया। इसकी जो स्पीड है वो नौ गुना ज़्यादा है स्पीड ऑफ साउंड से, स्पीड ऑफ साउंड से, तो इसका मतलब ये हाइपरसोनिक है। तो जनरली स्पीड ऑफ साउंड से ज़्यादा तेज़ी से चलने वाली मिसाइल्स को हम हाइपरसोनिक कह देते हैं, और या ये भी ले लेते हैं कि पाँच गुना ज़्यादा स्पीड ऑफ साउंड से हो तो उनको हाइपरसोनिक कहा जाता है। तो अब हम भी हाइपरसोनिक जो है वो मिसाइल को डेवलप कर रहे हैं और ख़ास करके हम अलग अलग तरह का ऐसा सिस्टम भी डेवलप कर रहे हैं जो कि हमारा एयरक्राफ्ट को इम्प्रूव करने में हेल्प करेगा। और डीआरडीओ स्थापना तो मैं बता चुका हूँ, इसके जो हेड हैं वो जी सतीश रेड्डी हैं। कंफ्यूज कर जाते हैं बहुत से बच्चे इसरो के साथ, जो पहली बार पढ़ते हैं जनरली वो कंफ्यूज कर जाते हैं। इसरो के बारे में याद रखना है, इसरो के हेड जो है वो के सिवान हैं और इसरो का हेडक्वार्टर बेंगलुरु है, डीआरडीओ का नहीं है, डीआरडीओ का न्यू दिल्ली में है। याद रखना है, डीआरडीओ भवन है एक बहुत फेमस न्यू दिल्ली के अंदर। अगला क्वेश्चन है पिक्चर से, पाकिस्तान के ऑलराउंडर मोहम्मद हाफिज, बहुत ही famous player, 41 years old player, इन्होंने रिटायरमेंट ले ली है इंटरनेशनल क्रिकेट से, मतलब तीनों फॉर्मेट से रिटायरमेंट ले चुके हैं। और मैं आपको बता दूं कि ये 41 इयर्स ओल्ड हैं, लेकिन ये पाकिस्तान के तीनों फॉर्मेट के कैप्टन रह चुके हैं, 2020 में भी, ओडीआई में भी, टेस्ट में भी, तीनों में कैप्टन जो है वो रह चुके हैं। ये तीन सौ बानवे मैचेस इंटरनेशनल मैचेस में पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर चुके हैं, 12,000 से 13,000 के बीच में रन बना चुके हैं और ऑलमोस्ट 250 के आसपास विकेट्स जो हैं वो ले चुके हैं। इनको बत्तीस, थर्टी टू टाइम्स जो है वो मैन ऑफ द मैच का अवार्ड जो है वो दिया जा चुका है, जो कि फोर्थ हाईएस्ट है किसी भी पाकिस्तान प्लेयर के लिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा बार शाहिद अफरीदी को मिला है, फिर वसीम अकरम को मिला है, फिर इंजमामुल हक को मिला है और चौथे प्लेयर बन चुके हैं ये मोहम्मद हाफिज। याद रखना है कौन सी कंट्री से बिलोंग करते थे, पाकिस्तान से। अब ये इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट ले चुके हैं। अगला आते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर, लेकिन उससे पहले यार वीडियो को लाइक जरूर कर दें, शेयर करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और टेलीग्राम ग्रुप को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ज्वाइन कर लें। क्वेश्चन है, recently Abdalla Hamdok Al Kayani announced resignation, उन्होंने अपना रेजिग्नेशन जो है वो दे दिया है। वो कौन सी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर थे? तो आप यहाँ पे देख सकते हैं अब्दुल्ला हमदोक का कौन सी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर थे दोस्तों, सूडान के। तो याद रखना है सूडान के अंदर पॉलिटिकल क्राइसिस चल रहा था, क्योंकि जो सूडान है वो अभी पॉलिटिकल ट्रांजिशन से डेमोक्रेसी के अंदर कन्वर्ट हुआ है, मतलब वहाँ पे पॉलिटिकल ट्रांजिशन हुई है और वो डेमोक्रेसी के अंदर कन्वर्ट हुआ। इससे पहले आर्मी का जनरली रूल चल रहा था। अब डेमोक्रेसी आ गई है तो प्राइम मिनिस्टर कौन बनाए गए थे, अब्दुल्ला हमदोक। लेकिन अब्दुल्ला हमदोक ने एक डील साइन कर ली आर्मी के साथ कि हम पावर शेयरिंग करेंगे, आपस में पावर को शेयर करेंगे, मिलकर सरकार को चलाएंगे। लेकिन जो लोग हैं वो विद्रोह कर रहे हैं कि यार अभी तो हम आर्मी से डेमोक्रेसी में और आप फिर कह रहे हो कि हम मिलकर सरकार चलाएंगे, ये गलत है, हमें पूरा सिविलियन रूल चाहिए, हम पूरी तरह से डेमोक्रेसी चाहते हैं। इसलिए उनके जो प्राइम मिनिस्टर हैं अब्दुल्ला हमदोक, उन्होंने रिजाइन कर दिया। और सूडान तीसरी सबसे बड़ी कंट्री है अफ्रीका की, आप कह सकते हो क्षेत्रफल के हिसाब से अगर आप देखो, और इसकी जो कैपिटल है वो खार्तूम है, खार्तूम।
और इसकी जो करेंसी है वो है सुडानीज पाउंड। लेकिन बाकी जो कंट्रीज के नाम देख रहे हो दोस्तों, ये भी रिसेंटली न्यूज़ में थे। लाइक आप सोमालिया देख रहे हो, कल ही हमने जिक्र किया है कि जो सोमालिया के प्रेसिडेंट है मोहम्मद अब्दुल्लाही, उन्होंने प्राइम मिनिस्टर सोमालिया के मोहम्मद मोहम्मद हुसैन रोबेल को सस्पेंड कर दिया है, क्योंकि करप्शन चार्जेस थे, इलेक्शंस में करप्शन चार्जेस थे, जिसके कारण प्राइम मिनिस्टर को सस्पेंड कर दिया गया। लेकिन प्रेसिडेंट जो है वो याद रखेंगे वो कौन थे, मोहम्मद अब्दुल्लाही, मोहम्मद अब्दुल्लाही। नेक्स्ट, बुल्गारिया के रिसेंटली प्रेसिडेंशियल इलेक्शन हुए हैं और उसमें जो प्रेसिडेंट चुने गए हैं वो कौन चुने गए हैं, रुमन रादेव। याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चेक रिपब्लिक में रिसेंटली इलेक्शन हुआ है और इनके प्राइम मिनिस्टर कौन चुने गए हैं, ये चुने गई हैं पीटर, याद रखोगे नाम, पीटर फाइला, पीटर फैला, ये नाम याद रखने हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बार पढ़े जरूर, सुने जरूर, क्योंकि सुनने से ज्यादा देर तक आप इसको याद रह सकते हो। नेक्स्ट है लास्ट क्वेश्चन, ये पिक्चर से आप याद रखोगे, बहुत ही सिंपल है कि दो स्पीशीज मिली हैं वास्प की, मतलब चींटी जैसा स्ट्रक्चर इनका होता है, तो नई स्पीशीज हैं और एक का नाम है एम फ्लेवोस्क्यूटा और दूसरी का नाम है एम निग्रा। कहाँ पे मिली है, नॉर्थ ईस्टर्न में और वेस्टर्न घाट्स में, और ज़्यादातर ये वेस्टर्न घाट्स में मिलती हैं, लेकिन इस बार नॉर्थ ईस्टर्न और वेस्टर्न घाट दोनों में मिली हैं। तो याद रखना है, सिंपल सा क्वेश्चन है, सिर्फ पिक्चर से इसको याद रख सकते हो। नेक्स्ट आते हैं वन लाइनर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में, जिसमें पहला है power grid corporation India limited ने फर्स्ट एनिवर्सरी सेलिब्रेट किया, one nation one grid one frequency. तो इसका मेन मकसद दोस्तों यही था कि जो पूरा भारत है उसको एक ग्रिड के साथ जोड़ा जा सके। तो इन्होंने सबसे पहले क्या किया, जो स्टेट ग्रिड्स हैं उनको रीजनल ग्रिड्स के साथ जोड़ा, फिर जो रीजनल ग्रिड्स हैं उनको इंडिया के डिफरेंट डिफरेंट ग्रिड्स के साथ जोड़ा और पांच रीजन्स बना लिए। पांच रीजन्स कौन कौन से बना लिए, north, east, west, north east और सदर्न रीजन। तो ये हमने बना लिए north east, west, north east and southern region. तो इनको आपस में कनेक्ट कर दिया और ये बन गया one nation one grid one frequency. और power grid corporation of India के बारे में याद रखेंगे, इनके चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर हैं के श्रीकांत, के श्रीकांत, याद रख सकते हो। हेडक्वार्टर इसका गुरुग्राम में है। गवर्नमेंट ने इंटरेस्ट रेट जो है वो रिटेन रखे हैं क्वार्टर फोर के लिए फाइनेंशियल ईयर 22 में। क्वार्टर फोर का मतलब है, मैं बात कर रहा हूँ कौन से टाइम पीरियड की, ये बात कर रहा हूँ जनवरी से लेके मार्च 2022 तक की। तो क्वार्टर थ्री में भी सेम इंटरेस्ट थे, जैसे मैं आपको एग्जांपल बता देता हूँ, टर्म डिपॉजिट में एक साल, दो साल या तीन साल के लिए इंटरेस्ट जो है वो सेम रहेगा 5.5 परसेंट, पाँच साल के लिए जो थोड़ा सा ज़्यादा होगा 6.7 percent. Post office saving account के लिए जो इंटरेस्टेड है वो चार पॉइंट चार परसेंट रहेगा और पीपीएफ में इंटरेस्टेड जो है वो 7.1 परसेंट रहेगा। एंड जितनी भी स्कीम है स्मॉल सेविंग स्कीम, सब में इंटरेस्ट जो है वो सेम है। ये चीज़ याद रखनी है। और ये इसलिए किया गया क्योंकि ओमिक्रॉन जो वेरिएंट है कोविड का, उसमें केसेस बढ़ रहे हैं, इन्फ्लेशन बढ़ रही है, जिसके कारण इंटरेस्ट रेट जो है वो इतना ही मिलेगा।
फिस्कल डेफिसिट जो है वो कम हो गया है। अगर आप नवंबर, अप्रैल नवंबर की रिपोर्ट जो है वो देखोगे तो अप्रैल नवंबर के अंदर जो है 46.2% जो है वो फिस्कल डेफिसिट कम हो गया है। एज सच रेवेन्यू सरकार का बढ़ा है, टैक्सेस जो हैं वो सरकार को ज़्यादा मिले हैं। नेक्स्ट क्वार्टर टू में जो करंट अकाउंट डेफिसिट है वो 1.3% जीडीपी का है, जो कि आरबीआई की बैलेंस ऑफ पेमेंट एक डाटा कहता है। बैलेंस ऑफ पेमेंट का मतलब है जितना भी एक्सपोर्ट इंपोर्ट हुआ, जितना भी बाहर से पैसा आया, जितना भी गया, उसका लेखा जोखा, उसको हम क्या कहते हैं, बैलेंस ऑफ पेमेंट। और करंट अकाउंट का मतलब है वो अकाउंट जिसमें हम एक्सपोर्ट और इंपोर्ट को देखते हैं, जितना भी एक्सपोर्ट हुआ, जितना भी इंपोर्ट हुआ, सबका एक जो हमारे पास आएगा मिलके, उसको हम क्या कहते हैं, करंट अकाउंट डेफिसिट। तो 1.3% है, कितना जो है वो हमारा नेगेटिव में है ये, तो आप कह सकते हो कि ऑलमोस्ट 9.6 बिलियन डॉलर जो है वो नेगेटिव में है। तो इतना डेफिसिट है, इतना एक्सपोर्ट मतलब इंपोर्ट ज़्यादा हुआ, एक्सपोर्ट कम हुआ है, तो जो लॉस है वो कितना है, 9.6 billion dollar. Next, Tech Mahindra ने 100% स्टेक जो है वो अक्वायर कर लिया किसका, अलाइस इंडिया का और ग्रीन इन्वेस्टमेंट एलएलसी का, जो कि अलाइस के ही एक सब्सिडरी है, यूएसए बेस्ड ये ऑर्गेनाइजेशन है जिसको टेक महिंद्रा ने 100% अक्वायर कर लिया है और टेक महिंद्रा इसके लिए 900 करोड़ रुपए जो है वो पे करेगा। पाकिस्तान के ऑलराउंडर मोहम्मद हफीज़, जो कि तीनों फॉर्मेट में कैप्टन रह चुके हैं पाकिस्तान के, तो इंटरनेशनल क्रिकेट को अलविदा कह चुके हैं वो। अब आते हैं 2 और 3 जनवरी 2022 का क्वेश्चन, बहुत ही सिंपल है। इंटरेस्ट रेट पॉलिसी जो है वो किसका हिस्सा है? तो इंटरेस्ट रेट बढ़ना कम होना ये डिपेंड करता है कि रेपो रेट कितना है, रिवर्स रेपो कितना है, बैंक रेट कितना है, मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी कितनी है, बेस रेट कितना है, तो इसके अकॉर्डिंग ही इंटरेस्ट रेट जो है वो वेरी करता है। और ये बनाती है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, मतलब आरबीआई कह सकते हो। तो आंसर क्या होगा इसका, मॉनेटरी पॉलिसी। तो मॉनेटरी पॉलिसी से इंटरेस्ट रेट को वेरी किया जा सकता है। अगर बैंक के लिए लोन सस्ते हैं तो वो आगे भी सस्ते कर देगा, तो इंटरेस्ट रेट जो है वो कम हो जाएगा। अगर बैंक के लिए लोन महंगा है तो इसका मतलब वो आगे भी महंगा कर देगा, तो इंटरेस्ट रेट महंगा हो जाएगा। तो ये मॉनेटरी पॉलिसी का हिस्सा है। क्वेश्चन ऑफ द डे के ऊपर आते हैं। क्वेश्चन क्या कहते हैं, National Payment Corporation of India जो है उसने बीम एप्लीकेशन को डेवलप किया, सबको पता है किसके साथ मिलकर डेवलप किया था, ये आपने मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है आंसर। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। आपने वीडियो को लाइक जरूर करना है, शेयर करना है मैक्सिमम टू मैक्सिमम, कम से कम यार एक फ्रेंड को तो शेयर कर ही दिया करो। चैनल को अभी कभी सब्सक्राइब कर लें और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है, और बेल बटन को प्रेस कर दें। इन दोनों से ये होगा कि आपको नोटिफिकेशन ऑन टाइम मिल जाएगा कि वीडियो अपलोड हो चुकी है। और ये बहुत ज़रूरी है कि हम आपका कॉन्फिडेंस बढ़ा रहे हैं या नहीं बढ़ा रहे हैं। इसका मतलब बहुत से बच्चे हमें मैसेज करते हैं कि सर हमारा परफॉर्मेंस इंप्रूव हुआ, तो आप लोग भी बताया करें जो लगातार वीडियो को देख रहे हैं कि सर हमारा कॉन्फिडेंस इंप्रूव हुआ, क्योंकि ये अफेयर्स क्लाउड का वादा है कि आपके कॉन्फिडेंस को जरूर इंप्रूव करेंगे। और लाइफ को बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं लेंगे। मैंने स्टार्टिंग में कहा था इस साल के स्टार्टिंग में कि यार लाइफ को बहुत ज़्यादा सीरियस लेके काम नहीं करना, हमने अपने लक्ष्य को अचीव ज़रूर करना है इस साल। और इसी स्माइली के साथ जो है वो कल मिलेंगे हम, और आपने भी इसी स्माइली की तरह हंसते रहना। Thank you guys, take care, bye bye.